अब सबसे बड़ा मैटर यहाँ पर आएगा ये फ़ोटो वाला। अब देखिए हम यहाँ पर फ़ोटो चढ़ाते हैं, मान चलिए ये फ़ोटो है हमारी। देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि जो है इमेज विथ जो इसकी should be 132 pixel and height 170 pixel, जो करंट डायमेंशन इतना इतना है। तो हमारा जो करंट डायमेंशन जो हमारी फ़ोटो का अभी जो प्रारूप है वो इतना इतना पिक्सल का है, लेकिन इसमें जो मांगा हुआ है इतना और इतना मांगा है, ठीक है। इसकी चौड़ाई जो है 132 मांगी हुई है पिक्सल और हाइट इसकी 170। हम इसको ओके करते हैं। फिर यहाँ पर हम क्या करेंगे, अगर हम मोबाइल से कर रहे हैं फ़ोटो तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर एक ब्राउज़र खोल लेते हैं मोबाइल में या कहीं भी, फिर उस पर गूगल खोलेंगे और यहाँ पर लिखेंगे ऑनलाइन पिक्सल रिसाइजर, ठीक है। तो हमारे सामने यहाँ पर लिखा हुआ है W dot dot resize pixel dot com, मतलब जो इस वेबसाइट के लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप वहाँ से भी जाके इसको खोल के अपनी फ़ोटो को रिसाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम अपनी फ़ोटो अपलोड करेंगे। अपलोड इमेज लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे और अपनी जहाँ भी लोकेशन होगा हमारी फ़ोटो का हम उसको सेलेक्ट करके इस पर अपलोड करेंगे। उसके बाद जो है हमारे पास कुछ ऐसा डायलॉग बॉक्स आएगा, तो हम इस पर क्या करेंगे, जो लिखा है फिक्स एप्रेशन रेशियो है इसको हम टिक हटा देंगे और यहाँ पर हमारी जो विथ मांगी थी 132 मांगा था और हाइट हमारी 170 मांगा था, ठीक है। अगर हम इस पर टिक लगा देंगे पहले ही, और पहले जैसे मान चलिए पहले इसमें टिक लगा था, अगर हम इसमें अब, अब लिखेंगे कोई भी डायमेंशन तो अपने आप ही वो हाइट लेगा, तो हमको नहीं लिखना है, क्यों? क्योंकि उसमें जो डायमेंशन मांगा है हमको उसके हिसाब से करना है। तो हम यहाँ पर पहले लिखेंगे 132 और यहाँ पर हम लिखेंगे 170 और उसके बाद करेंगे रिसाइज। और रिसाइज करने के बाद हम यहाँ पर आएंगे गो टू डाउनलोड। रिसाइज पर क्लिक करने के बाद हम आएंगे यहाँ पर गो टू डाउनलोड। उसके बाद फिर हमारे पास आएगा डाउनलोड इमेज, वहीं पर फिर हम इस पर क्लिक करेंगे डाउनलोड इमेज, तो हमारे पास ये फ़ोटो डाउनलोड हो जाएगी। अब फिर इस फ़ोटो को हम जो है डेस्कटॉप पे या कहीं भी किसी भी लोकेशन पे लिख के रख देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे अपने जहाँ पर हम फॉर्म भर रहे हैं इस पर आएंगे और उसके बाद हम यहाँ पर अपलोड फ़ोटो पे जाएंगे और फिर इसके बाद हमने जो फ़ोटो रिसाइज की है उस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए फ़ोटो चढ़ गई हमारी, फ़ोटो सक्सेस अब हो गई है अपलोड। उसके बाद हमारे पास सिग्नेचर है, अपलोड Signature. Signature का भी इसी तरह प्रोसीजर है। देखिए हम फ़ोटो सिग्नेचर पे करेंगे, देखिए देखिए सिग्नेचर का जो मांगा हुआ है उसका अग अपोजिट कर लिया है। यहाँ पर जो हाइट जो थी उसकी जो है 170 थी, तो यहाँ पर इसकी विड्थ 170 कर दिया और हाइट 132 कर दिया है पिक्सल का। तो चलिए हम इसको ओके करते हैं। फिर यहाँ पर हम अपने जो हमने वेबसाइट खोली थी रिसाइज पिक्सल वाले पे, हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। उसके बाद हम इसको टिक को हटाएंगे और यहाँ पर हमारी जो पहले विड्थ थी 132 थी, और हाइट 170 थी, तो हम यहाँ पर विथ को 170 कर देंगे और हाइट को 132 कर देंगे और उसके बाद रिसाइज करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर गो टू डाउनलोड और उसके बाद डाउनलोड इमेज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है हम इसको डेस्कटॉप पे रख लेते हैं सिग्नेचर को। उसके बाद हम यहाँ पर फिर अपने ब्राउज़र पे आएंगे, यहाँ पर अपलोड इमेज सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे और ये सिग्नेचर अपलोड हो गई। उसी तरह हम थंब को भी रिसर्च करेंगे। एक बार देख लेते हैं हमारा थंब अपलोड हो रहा है कि नहीं। नहीं हो रहा है तो हम इसको बजाएंगे जो हमने सब वेबसाइट बताई थी पिक्सल रिसाइज वाले पे, यहाँ पर हम अपलोड इमेज पर क्लिक करेंगे, थंब को अपलोड किए। यहाँ पर हमने जो साइज़ बनाई, जो सिग्नेचर की साइज़ थी हमारी विथ 170 और हाइट 132, इस पर क्लिक करेंगे और इस पर रिसाइज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद गो टू डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, उसके बाद डाउनलोड इमेज पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इसको डेस्कटॉप पे ला के रख लेते हैं। उसके बाद हम अपने फॉर्म पे जाएंगे और यहाँ पर अपलोड पे क्लिक करेंगे। जो हमने साइज़ बनाई थी इस पर फोटो थंब की, उसको इस अपलोड करेंगे। अगर हम पीसी या लैपटॉप से CCC Ka Form भर रहे हैं, अगर हमको फ़ोटो, सिग्नेचर या थंब चढ़ाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो हम जो है सिस्टम या हमारा पर्सनल कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी कहते हैं, आप उसके सर्च बॉक्स में जाएंगे और सर्च बॉक्स में लिखेंगे पेंट और पेंट ऐप को ओपन करेंगे। उसके बाद आपकी जो फ़ोटो, सिग्नेचर, थंब जो भी है उसको यहाँ पर फाइल पे जाएंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे। आपका जहाँ भी लोकेशन होगा आप उसको ले जाएंगे वहाँ पर और उसको ओपन करेंगे। जैसे कि हम फ़ोटो की साइज़ बनाते हैं तो हमारी ये फ़ोटो है और उसके बाद जो इसकी जो साइज़ है हमको कैसे बनाना है, यहाँ पर रिसाइज लिखा हुआ है, हम इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। चाहे तो हम कंट्रोल डब्लू प्रेस करेंगे कीबोर्ड में तो वो ऑप्शन ये खुल जाएगा रिसाइज का, हम इस पर आएंगे। फिर यहाँ पर हमको जो परसेंटेज का ऑप्शन है इसको छोड़ के हमको पिक्सल्स पे टिक लगाना है। उसके बाद यहाँ पर मेंटेन वाले ऑप्शन पे जो टिक लगा इसको भी हटाना है हमें। फिर इसके बाद यहाँ पर जो हमारी फ़ोटो की जो साइज़ मांगा है CCC में, इसकी जो ये विथ है, ठीक है ना, चौड़ाई, और ये वर्टिकल जो है यहाँ पर ये हमारी हाइट है। तो हम यहाँ पर विथ में जो हमारी मांगा हुआ है इसकी चौड़ाई 132 मांगा है पिक्सल, ठीक है, और हाइट हमारी जो मांगा हुआ है 170, ठीक। उसके बाद हम यहाँ पर उसको ओके कर देंगे और उसके बाद हम इसको सेव कर लेंगे। चाहे हम कंट्रोल एस भी दबा सकते हैं कीबोर्ड में, चाहे तो हम सेव एस भी क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसको जहाँ भी लोकेशन पे सेव करना चाहते हैं उस पर ले जाके हम सेव कर देंगे, एन यूज़ कर देंगे या सेव कर देंगे, डायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद इसी तरह हमको अपनी सिग्नेचर को भी अब बनाना है, तो हम यहाँ पर जाएंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे, जहाँ भी हमारी फाइल की लोकेशन होगी हम उसको ओपन करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर रिसाइज पे क्लिक करेंगे, चाहे कंट्रोल डब्लू दबा देंगे। उसके बाद पिक्सल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर स्टिक को ऑप्शन को हटा देंगे। यहाँ पर हमसे जो फ़ोटो थी हमारी और जो सिग्नेचर है दोनों का अपोजिट हो जाएगा पिक्सल। जो फ़ोटो की जो हाइट मांगा था 170 मांगा था और विथ जो है 132 मांगा था, तो हम यहाँ पर इसको इसकी विथ 170 कर देंगे और हाइट इसकी 132 कर देंगे। और उसके बाद हम ओके करेंगे और इसको हम सेव कर लेंगे।
उसी तरह हम अपना थंब खोलेंगे, यहाँ पर ओपन करेंगे, थंब ले जाएंगे, यहाँ पर ओपन करेंगे, यहाँ पर हम अपनी रिसाइज पे क्लिक करेंगे, चाहे कंट्रोल डब्लू हम प्रेस कर देंगे, ठीक। और यहाँ पर हम पिक्सल पे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ मेंटेन एक्सपेक्ट रेशियो को टिक हटाएंगे और यहाँ पर हम अपना जो है पिक्सल लिखेंगे। सिग्नेचर और थंब का जो पिक्सल होगा सेम होगा। जैसे कि हमने सिग्नेचर का जो विड्थ बनाया था 170 और हाइट जो हमने बनाई थी 132, इसको हम ओके करेंगे और इसको हम सेव कर लेंगे और उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे और यस कर देंगे। बस इसी तरह आपका जो साइज़ बन गया, हम इसको क्रॉस करके देख सकते हैं हमारी साइज़ कैसी है। यहाँ पर ओपन करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारी जो केबी दिखा रहा है 9.56 केबी और डायमेंशन 132 से 170 पिक्सल है। तो जो इसमें फ़ोटो मांगा हुआ है हमारी इसमें क्या नाम है ट्रिपल सी में 5 से 50 केबी के अंदर फ़ोटो की साइज़ होनी चाहिए और सिग्नेचर की जो साइज़ है 5 से 20 केबी के अंदर मांगा है, थंब की भी 5 से 20 केबी के अंदर मांगा है। देखिए 9 है, ये भी चढ़ जाएगी और हम थंब सिग्नेचर पर ले जाते हैं, इसकी भी 7.73 है, ये भी चढ़ जाएगी। 170 इंटू बत्तीस ये भी ठीक है, 170 इंटू बत्तीस ये भी ठीक है। बस इसको आप अपलोड करेंगे, प्रॉपरली अपलोड हो जाएगी। Thanks for watching.